मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे इस चैनल में। और जो सीरीज हम देख रहे हैं, यानी कि जो वर्तमान टॉपिक चल रहा है उसका लास्ट टॉपिक, आइए सबसे पहले हेडिंग पे नजर डालते हैं। शनिदेव से संबंधित नौकरी या व्यापार, चैप्टर नंबर 84, 83 तक आप देख चुके हैं, जिसमें कि सभी प्रकार की जानकारियां, सभी ग्रहों से संबंधित जानकारी हम लेते हुए आ रहे हैं। तो आज फाइनली शनिदेव से संबंधित व्यापार को हम कर लेते हैं, जिसमें हमारे जो सात ग्रह हैं वो पूरे हो जाएंगे। उसके बाद में राहु और केतु जो छाया ग्रह है वो बचेंगे, उनके बारे में अगले वीडियोस में आपको जानकारी मिल जाएगी। तो सबसे पहले जानते हैं, अगर कुंडली में हमें पता चल चुका है कि शनिदेव से संबंधित किसी भी कार्य को आप करेंगे, चाहे वो नौकरी हो उनसे रिलेटेड या फिर उनसे रिलेटेड हो व्यापार, तो आपको बहुत जबरदस्त उसका फायदा मिलेगा। लेकिन इसके लिए कुंडली विवेचन करने के बाद ही ये जानकारी आपको मिलती है, या फिर आपने कुंडली विवेचन करवा लिया है तो आपको ये चैप्टर देखने के लिए रेकमेंड किया गया होगा कि आप शनिदेव से संबंधित व्यापार कर सकते हैं। क्योंकि इनके जो व्यापार है या किसी भी ग्रह के जो व्यापार है, अगर सही तरीके से या सही कुंडली विवेचन के बाद ही किसी व्यापार में हाथ डाला जाए तो उसमें सफलता मिलती है, या किसी नौकरी को टारगेट ओरिएंटेड बना करके आप आगे बढ़ते हैं तो उसमें सफलता की संभावनाएं बढ़ जाती है। क्योंकि देखो, दोनों ही कामों में पैसा आपका सबसे पहले लगेगा, चाहे नौकरी हो चाहे व्यापार। नौकरी आप करना चाहते हैं तो उसके लिए पढ़ाई, एजुकेशन या जो भी आप उसके लिए जो तैयारी प्रिपरेशन वगैरह सब करते हैं उसमें पैसा चाहिए, उसमें टाइम चाहिए। और बाद में पता चलता है कि यार ये वाली तो नौकरी आपको सूट ही नहीं करेगी, या इसमें सफलता के चांस ही नहीं है, या इसका जो ग्रह है वो सही जगह नहीं बैठा है, तो फिर उस समय पे वहां से बैक लौटना असंभव हो जाता है। क्योंकि कहते हैं जो समय चला गया, जो बीत गया, वो वापस आता नहीं है। और जब इस प्रकार की स्थिति होती है, मान लीजिए आपको 15-16 साल की उम्र में जो सब्जेक्ट चाहिए था, अब 25 साल की उम्र में पता चल रहा है या 20 साल की उम्र में पता चल रहा है कि ये सब्जेक्ट हमारे काम का नहीं था, इसमें कोई स्कोप नहीं है। तो हमारे देश में ही नहीं, सब जगह पर सबसे बड़ी हालत यही है कि सही जगह और सही क्षेत्र का चुनाव नहीं होना हो पाने की वजह से सब एक ही प्रकार की विद्या या शिक्षा ग्रहण करते रहते हैं और बाद में पता चलता है ये तो उस शिक्षा का बंदा है ही नहीं, या उसके ये लायक है ही नहीं, या इसको इसमें इंटरेस्ट है ही नहीं, बिना मतलब में इसमें हम जाए जा रहे हैं। एक थ्री इडियट का मैंने उदाहरण पहले भी दिया था। थ्री इडियट का आपने फिल्म देखी होगी, उसमें किस प्रकार से अपनी नौकरी या अपने इंटरेस्ट को सबसे पहले सर्वोपरि रख करके आपकी लाइन चुननी चाहिए, ऐसा बताया गया था। तो वही बात यहां पर है, इंटरेस्ट आपका सबसे पहले होगा, दूसरे नंबर पे आपकी कुंडली में क्या स्थितियां हैं। यदि ये दोनों चीजें मैच कर गई या आपने सामंजस्य बैठा लिया तो फिर कोई दुनिया की ताकत नहीं जो आपको सफल होने से रोक सके। तो आइए इस चैप्टर को पूरा करने की तरफ हम बढ़ते हैं, यानी कि नौकरियां और व्यापार दोनों जान लेते हैं, क्योंकि बातें तो बहुत है, चाहे जितनी की जाए कम है, क्योंकि ज्योतिष विज्ञान बहुत बड़ा सागर है। तो आइए सबसे पहले नौकरी के ऊपर नजर डालते हैं, कौन सी नौकरियां इनके अंतर्गत आती है। नौकरियों में सबसे पहले पुरातत्व विभाग की नौकरियां, खनिज विभाग आप जानते ही है, जो जमीन में से निकलने वाला पदार्थ होता है जिससे मकान बनता है या जो भी इस प्रकार के पदार्थ हैं वो सब शनिदेव के अंडर में आते हैं। ये और सरपंच, मंत्री पद, जज, न्यायाधीश, इसके लिए गुरु का भी एक बहुत बड़ा रोल है, यानी कुछ चीजें आपको इसमें कॉमन भी मिल जाएगी। तो जज हो गए और नगर निगम, नगर परिषद, नगर पालिका, इनसे जुड़ी हुई जो भी नौकरियां हैं, सफाई से जुड़ी हुई विशेषकर, वो सब इसके अंतर्गत आती है। राजदूत, समाज कल्याण विभाग से जुड़ी जो नौकरियां है वो भी इन्हीं के अंतर्गत आएगी। और चपरासी की जो नौकरी है उसके लिए भी शनि का मजबूत होना बहुत जरूरी है, अन्यथा ये नौकरी भी आसान नहीं रही है आज के जमाने में, क्योंकि तनख्वाहें इनकी भी अच्छी हो गई है या जैसा भी आप समझते हैं। तो इस प्रकार की सभी नौकरियों के लिए शनिदेव का कुंडली में बलशाली होना बहुत आवश्यक है, या उन्हें बल देकर के इन नौकरियों को प्राप्त किया जा सकता है। अब देखते हैं व्यापार। व्यापार में देखिए बहुत बड़ी लिस्ट है और एक बहुत खास बात अभी आपको मैं बताऊंगा इसके बारे में। सबसे पहले नजर डालते हैं मशीनरी, जितनी भी बड़ी बड़ी मशीनें आप देखते हैं जो कि लोहे से बनी हुई है वो सब इनके अंतर्गत आती है। पार्ट्स, बड़ी बड़ी मशीनों के पार्ट्स देख लीजिए, वो सब पार्ट्स का जो बिजनेस है वो इनके अंतर्गत है। मैकेनिकल इंजीनियर और टेक्निकल इंजीनियर, ये दोनों काम इनके अंतर्गत आते हैं। टेक्निक, मैकेनिकल, ये दोनों मिक्स भी होकर काम करें तो बहुत ही अच्छा काम इसके अंदर रहेगा। केमिकल प्रोडक्ट्स, केमिकल प्रोडक्ट्स की मैं बात करूं तो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में या कोई छोटी शॉप है उसमें भी कोई केमिकल अगर बेचता है तो वो शनिदेव के अंतर्गत कार्य आता है। पेट्रोल, गैस, डीजल, ये तीनों धरती धन है और जितना भी धरती धन होगा वो सब शनिदेव का डिपार्टमेंट होगा। यानी ये एजेंसी अगर कोई खोलना चाहते हैं तो वैसे भी इसके लिए काफी तिकड़म लगानी पड़ती है, लेकिन शनि का भी उसमें मजबूत होना बहुत जरूरी है। इनकी एजेंसी या पेट्रोल पंप जो भी खोलना चाहते हैं वो सब खोले जा सकते हैं। मेहनत के कार्य करना, यानी खुद भी मेहनत करे और वो लेबर रख के काम करवाए, तो ये सब कार्य शनिदेव के अंतर्गत, अंतर्गत आते हैं। कंस्ट्रक्शन वर्क, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाना, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स, बड़े बड़े चाहे तो रिको के या जो भी मतलब जो इंडस्ट्रियल साइट्स होती है वहां पर बड़े बड़े ठेके लेना, ये सब कंस्ट्रक्शन के अंतर्गत आता है और वो सब शनिदेव का डिपार्टमेंट है। कुछ अलग बातें भी करें इसमें तो कर्म कांड की जो विधि है या जो कर्म कांड का काम है वो शनिदेव के अंतर्गत आता है। ज्योतिष बना जा सकता है बहुत अच्छा लेवल का, क्योंकि कहीं ना कहीं ज्ञान और कहीं ना कहीं बहुत अच्छा इसके अंदर है, तो ये ज्योतिष का भी काम कर सकते हैं जो लोग शनिदेव से संबंधित व्यापार की तलाश में हैं।
वकालत की जा सकती है, न्याय के देवता होते हैं तो कहीं ना कहीं ये चीज भी इनके अंदर जुड़ी है। हालांकि बुध और गुरु में भी वकालत का बहुत बड़ा रोल है, तो कहीं ना कहीं कॉम्बिनेशन है वकालत का एक बहुत अच्छा काम जो कि तीनों के डिपार्टमेंट में आता है, तो यहाँ पर भी ये चीज लागू होती है। काली वस्तुएं, जितनी भी काली वस्तुएं आपको नजर आती है वो सब व्यापार इनके अंतर्गत आता है, जिसमें तिलहन, काले तिल, काले उड़द, राई, ये हमारे किचन से संबंधित जो सामान है इनका भी व्यापार किया जा सकता है। पर्टिकुलर खाली इन्हीं का काम कर ले जिसके शनिदेव व्यापार के मालिक हैं या शनिदेव से संबंधित व्यापार करने के लिए कहा गया है, तो बहुत अच्छा कार्य हो सकता है। बिजली कार्य या बिजली की जो दुकानें होती है वो सब इसके इनके अंतर्गत आती है। ट्रांसपोर्ट कार्य, बड़े बड़े छोटे टेम्पू से लेके छोटी टैक्सी से लेकर के बड़े बड़े ट्रॉले या फिर एफएमसीजी गुड्स को इधर उधर लाना ले जाना, ये सब कुछ ट्रांसपोर्ट में आता है, वो सब इनके अंतर्गत आते हैं। कृषि कार्य, कृषि कार्य चाहे छोटे लेवल की हो चाहे बड़े लेवल की हो, वो और उसमें जो काम आने वाले औजार हैं वो सब कुछ इनके अंतर्गत आते हैं। वाहन एजेंसी, मैंने वाहन यानी कोई व्हीकल एजेंसी है वो ली जा सकती है, जिसमें कार, बाइक, ट्रक, ट्रैक्टर या कोई भी बड़ी से बड़ी छोटी से छोटी जो भी मोटर पार्ट मतलब जो ट्रांसपोर्टेशन आइटम है, ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल्स हैं, वो सब इसके अंतर्गत आते हैं। मुर्गी पालन भी इसके अंतर्गत आता है, शनिदेव इसके डिपार्टमेंट के मालिक हैं, यानी ये काम भी करे तो बंदा फायदे में रहेगा। लेथ मशीन वर्क, ये लेथ मशीन वर्क भी इसी के अंतर्गत है। और मोटर गैराज जो है जिसमें आप अपना बाइक से लेके कार तक रिपेयर करवाते हैं, वो सब काम इनके इन, अंतर्गत है। यानी कोई भी काम जब तक आपका कुंडली में पता नहीं चल जाए कि ये मेरे लिए फायदेमंद है, नहीं खोलना चाहिए, तो ये कामों की एक लिस्ट इसी अंतर्गत आ रही है कि ये हमें पता चल सके। और इसी में मोटर पार्ट्स, वैसे तो कई बार ये काम कंबाइंड में होते हैं, लेकिन अगर कोई अलग से भी करता है केवल मोटर पार्ट्स की शॉप, तो ये मोटर पार्ट्स रिलेटेड काम बहुत ही ज्यादा फलदायी है अगर शनिदेव आपके इस डिपार्टमेंट के मालिक हैं। रिपेयरिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज, चाहे वो कूलर, मिक्सी, पंखा, एसी, किसी भी प्रकार की रिपेयरिंग हो, चाहे उनकी शॉप हो या खुद करें, ये सब इसी के अंतर्गत आता है। वैज्ञानिक कार्य थोड़ा अलग हटके काम है, लेकिन आपको मैं बता दूं ये चीज कि जो वैज्ञानिक यानी जहां खोजबीन कोई आविष्कार करना हो उसके लिए शनिदेव की बहुत आवश्यकता है। रंग, कलर वर्क, जो मकानों में कलर या कहीं भी किसी भी जगह कलर का यूज है, वो सब काम इसके अं-, इनके अंतर्गत आते हैं। ऊन से रिलेटेड जो भी काम है वो सब इनके अंतर्गत है। कार्बन से बनी वस्तुएं, उनमें भी शनिदेव का योगदान है, वो सपोर्टेबल होंगे तो ही इन चीजों में फायदा मिलेगा। पत्थर, पत्थर का कैसा भी रूप हो, चाहे वो काला, पीला, सफेद, मार्बल या ग्रेनाइट, कुछ भी हो, सब में पत्थर में रोल आएगा। चाहे आपके ट्रैक्टर की जो ट्रॉली होती है जिससे मकान बनाते हैं हम, वो भी इसी के अंतर्गत आते हैं। ड्राइवर की नौकरी या ड्राइवर का काम, वो भी इनके अंतर्गत है। सड़क, नाली, ये जो ठेके लेते हैं ठेकेदार, डामर का जो कार्य होता है जिसके अंदर सीमेंट का जो काम होता है मुख्य रूप से, वो सभी काम इसके अंतर्गत आपको करना है। इसमें मैंने बिल्डिंग मटेरियल वाली चीज आपको बताई दी होगी कि ये बिल्डिंग मटेरियल्स जो भी हैं ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। यानी आप एक हार्डवेयर की शॉप देख सकते हैं या जहां पर भी आपको ये सब कुछ नजर आता है कि जो बिल्डिंग मटेरियल का काम कर रहा है या जो कंस्ट्रक्शन का वर्क कर रहा है, उसमें सारी चीजें आ गई, जैसे बिल्डिंग मटेरियल, हार्डवेयर शॉप, जहां आपको कील, नट, बोल्ट, पेच, पाने या नट्स, ये जो भी चीजें हैं ये सब कुछ इनके अंतर्गत आता है। तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ी लिस्ट है। फिर भी आपको कोई ऐसा काम नजर आता है जो मैं नहीं बता पाया हूं तो आप जरूर बताइएगा। वैसे मैंने इंपॉर्टेंट के अंदर एक चीज लिखी है, यदि गुरु का साथ मिल जाए शनिदेव के व्यापार संबंध में या इस प्रकार की कोई स्थिति हो तो आप मान के चलिए वो बंदा डीप रिसर्चर बनता है। और ये जो डीप रिसर्चर वाली बात है ये इतनी जोरदार है कि जो बड़े-बड़े साइंटिस्ट हैं उनका काम इन्हीं के अंतर्गत आता है, यानी वो उन्हीं की वजह से, यानी इन शनिदेव और गुरुदेव की वजह से ही बने। अब वो कुंडली में कैसे कहां बैठे हैं या कैसे उनका जो काम है वो कुंडली विवेचन से पता चलेगा। लेकिन एक हिंट है आप लोगों के लिए कि गुरु और शनि कुंडली में सही तरीके से अगर व्यापार क्षेत्र के मालिक हैं या इनसे रिलेटेड कोई काम है तो कितनी भी बड़ी रिसर्च हो, यानी कितना भी छोटे छोटा महीन से महीन आविष्कार हो, ये किया जा सकता है, या बड़े से बड़ी खोज हो उसके बारे में भी किया जा सकता है। ऐसे बंदों में ऐसा दिमाग भी होता है। यानी ओवरऑल आप देखेंगे जितने भी मेहनत के काम है जिसमें बंदा सुबह जाए शाम को काला पीला होकर के घर लौटे या काला पीला होए बगैर उसका काम ना हो, तो वो सब काम शनिदेव के अंतर्गत आते हैं। क्योंकि शनिदेव पूरी तरह से काली चीजों के व्यापार, काली चीजों के द्योतक है, यानी काली चीजों के कारक हैं। तो ये आपको काला करके ही आपको कमाई देंगे, इनके अंदर ये है, यानी आपकी सुध बुध, आपका जो मेहनत, आप एक लेवल पे पहुंचेंगे उसके बाद आपका एक रंग निखर के आएगा, यानी आपके काम का रंग निखर के आएगा आपके हाथ में। उसी की वजह से दो पैसे या जो दो आपकी कमाई आने वाली है वो सब उसी से आने वाली है, या फिर उस काम को मैनेज करने से भी आपको वो काम मिलने वाला है। यानी ओवरऑल लोहे से जो भी रिलेटेड काम है या जो भी आपको काली चीजें दिखती है उनका बड़ा रोल है, उनका ही सबसे बड़ा रोल है, वो सारे काम इन्हीं के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्तों ये थी शनिदेव संबंधित जानकारी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक पर, तब तक कोई सवाल या कोई जैसे मन में आपके बात हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर ऐड कर सकते हैं, और मैंने कुछ नहीं बताया हो तो जरूर आप अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं ताकि जो इस वीडियो को देखे उन्हें इसका बेनिफिट मिल सके। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. तब तक सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट का सिलसिला जारी रखें। ओके, अलविदा, बाय बाय।